सभी दर्शकों का PunjabKesari.Com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 23 जुलाई 2024 दिन मंगलवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 की आषाढ़ कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि है जो प्रातः दस बजकर बीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद तृतीया तिथि का आरंभ होगा। आज धनिष्ठा नक्षत्र है और आयुष्मान योग है, साथ ही आज गर करण है। आज चंद्रमा प्रातः नौ बजकर बीस मिनट तक मकर राशि में है और उसके बाद kumb राशि में गोचर करेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो आप आज पश्चिम या उत्तर दिशा की यात्रा कर सकते हैं। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। इमारत चाहे घर हो या फिर कमर्शियल, उसका मुख्य द्वार सबसे महत्वपूर्ण होता है, इसीलिए इसके संबंध में विशेष विचार करना चाहिए। किसी भी भूखंड में केवल दो ही दिशाओं में मुख्य द्वार होना शुभ होता है। इसके अलावा यदि तीसरी या चौथी दिशा में मुख्य द्वार हो तो उसे बंद कर देना चाहिए। ये जो दो द्वार हैं उनको कभी भी आमने सामने की दिशाओं में नहीं होना चाहिए। उस दिशा में मुख्य द्वार नहीं रखें जिस दिशा में मुख्य द्वार की ठीक सामने कोई मंदिर का द्वार आता हो। वास्तु टिप्स के बाद आप लोगों के लिए आज का सुविचार है कि सब्र एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती, ना किसी के कदमों में ना किसी के नज़रों में। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ है और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले जो लोग नौकरी पेशा हैं उन्हें अधिकारी वर्ग का आशीर्वाद प्राप्त हो सकेगा। यात्रा से आपको कोई लाभ भी हो सकता है। आज के दिन अविवाहितों को कोई शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। सोच समझकर ही कोई व्यवहार करें, कोई अपनी अच्छी सूचना भी आपको आ सकती है। वृषभ राशि वाले लोगों को कारोबारी यात्रा से लाभ होने की पूरी पूरी संभावना है। किसी धार्मिक स्थल की यात्रा भी हो सकती है। अचानक कोई परेशान करने वाला समाचार आपको आज मिल सकता है। जल्दबाजी में वाहन चलाने से बचने का प्रयास करें। किसी नए कार्य को करने की योजना पर काम हो सकता है। मिथुन राशि वाले लोग यदि बिजनेस से संबंधित यात्रा करते हैं तो उससे लाभ की संभावना निश्चित बन सकेगी। स्वास्थ्य का पाया उत्तम है। अचानक कोई लाभ का सौदा मिल सकता है। नए रिश्ते से भी जुड़ाव हो सकता है। पार्टनरशिप में लाभ होगा। क्रोध और घमंड से बचने का भरपूर प्रयास करें। कर्क राशि वाले लोगों के लिए दिन अच्छा है। लाभ होता दिखाई दे रहा है। आपके विचारों से समाज लाभान्वित हो सकेगा। राशिपति की उत्तम स्थिति और अच्छे घर का चंद्रमा नए अवसरों को प्रदान करेंगे। लोगों में आप प्रशंसा के केंद्र में बने रह सकते हैं। मातृपक्ष की ओर से भी लाभ आपको हो सकता है। सिंह राशि वाले लोगों को शत्रु परेशान कर सकते हैं। आर्थिक निर्णय लेने से बचें, नुकसान की आशंका हो सकती है। आप वह सब करने की कोशिश ना करें जो आपकी क्षमता से बाहर की बात है। आज बहुत आशा नहीं रखें। आज का दिन इसी सोच विचार में व्यतीत होने वाला है। कन्या राशि वाले लोगों के लिए वाहन सुख का योग है। रिश्तों को बचाने की कोशिश करनी होगी। लड़ाई झगड़े दूर रहने की कोशिश करें। दोस्तों का खास ध्यान रखें। समय आपके लिए अधिक अनुकूल नहीं है। दिन को बेहतर बनाने के लिए चावल का दान करें। प्रेम प्रसंगों में बाधा के साथ सफलता मिल सकती है।
तुला राशि वाले लोगों के लिए आज उनकी धार्मिक प्रवृत्ति बढ़ेगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी। हालांकि स्वास्थ्य का पाया कमजोर बना हुआ है। वाहन चलाने में भी सावधानी रखनी चाहिए। चोट मोच का भय बना रहेगा। लोगों को आपके व्यवहार से शिकायत हो सकती है। कार्यों में असफलता का योग बनता दिखाई देता है। वृश्चिक राशि वाले लोग सुनी सुनाई बात पर विश्वास और अमल ना करें। आज आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, मनोबल बढ़ेगा, मान प्रतिष्ठा में वृद्धि का योग है। आज लेन देन के कार्यों में सावधान रहें। आंखों संबंधी किसी रोग से ग्रस्त हो सकते हैं। भाइयों के संबंध में मन में चिंता बनी रह सकती है। धनु राशि वाले लोगों के लिए बिजनेस की दृष्टि से आज का दिन कुछ ठीक रहेगा, लेकिन काम में ज्यादा इजाफा नहीं होगा। लोगों की आशाओं पर खरे नहीं उतर सकेंगे। आज किसी को उधार ना दें, क्योंकि आज दिए हुए धन को वापस आने की संभावना कम है। दाम्पत्य जीवन के सुखद रहने की संभावनाएं दिखाई देती हैं। मकर राशि वाले लोगों के लिए घर में हर्षोल्लास का वातावरण बना रहेगा। धन या कीमती चीजों को संभाल कर रखें। सावधानी पूर्वक कार्य करना ही आज आपको सफलता दिला सकता है। धार्मिक यात्रा के योग है। स्वास्थ्य के लिहाज से दिन अच्छा है, इसीलिए स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। kumb राशि वाले लोग घर में भी किसी मांगलिक कार्य होने से व्यस्त रह सकते हैं। खर्च की अधिकता का योग भी बन रहा है। विरोधी परास्त होंगे। यात्रा लाभकारी रहेगी। मंगलमय दिन होगा। समय आपके लिए अनुकूल है। आगे बढ़ने का आपको भरपूर मौके मिलेंगे। मन में थोड़ी उलझन रहेगी, फिर भी सब ठीक रहेगा। मीन राशि वाले लोगों को संतान पक्ष से चिंता हो सकती है। किसी नए भवन या भूमि की खरीद की योजना पर भी बात हो सकती है। परिजनों और मित्रों से अनबन के योग है। वाहन संचालन में सावधानी रखें, क्योंकि चंद्रमा बहुत अच्छे स्थान पर नहीं है। दिन को बेहतर बनाने के लिए चावल का दान करें। आज की राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल को लेकर कोई भी शंकाएं हैं तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं और ऐसे ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.Com के साथ।